नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube channel Samarpan the learning point में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए जीके के तीस क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। फ्रेंड्स, ये वो क्वेश्चंस हैं जो हर साल किसी न किसी एग्जाम में रिपीट होते हैं, इसलिए आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल होगी। और जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वे लोग इस वीडियो को पूरा देखने का प्रयास करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किस क्षेत्र में स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर अधिक उपयोग होता है? तो ये स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है, ये सांख्यिकी के क्षेत्र में अधिक उपयोग होता है। भारत में द्वैध शासन की प्रणाली किस वर्ष शुरू की गई थी? तो भारत में उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में द्वैध शासन की प्रणाली शुरू की गई थी। भारत में सबसे लंबी सिंचाई नहर कौन सी है? तो इंदिरा गांधी नहर भारत की सबसे लंबी सिंचाई नहर है। और ये नहर यह राजस्थान की प्रमुख नहर है और इसका पुराना नाम राजस्थान नहर था। इसका उद्घाटन इकतीस मार्च उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में हुआ था। तो ये, ये राजस्थान नहर से इंदिरा गांधी नहर में परिवर्तित, मतलब इंदिरा गांधी नहर इसका नाम दो नवंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को रखा गया था। लेंस किससे बनता है? तो लेंस फ्लिंट कांच से बनता है।
विदेशी संस्थागत निवेशकों द्वारा भारतीय कंपनियों के शेयरों और ब्रांडों की खरीद कहलाती है तो उसे पोर्टफोलियो निवेश कहते हैं। पाइरेक्स कांच के अधिक सामर्थ्य के लिए क्या उत्तरदायी होता है? तो बोरेक्स उत्तरदायी होता है। इसका रासायनिक सूत्र N A two B four O seven into ten H two O होता है। कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस है। तो कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस रेडॉन है। ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? तो ये दादा भाई नौरोजी ब्रिटिश संसद के सदस्य बनने वाले पहले भारतीय थे। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ है? तो वियना में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय है। चेचक के लिए टीके का आविष्कार किसने किया था? तो एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके का आविष्कार किया था और इन्होंने ये आविष्कार सत्रह सौ नवासी ईस्वी में किए थे। किसने कहा था अच्छा नागरिक अच्छा राज बनाता है और बुरा नागरिक बुरा राज बनाता है? तो ये बात अरस्तु ने कहे थे। यूकार्योटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली किससे बनी होती है? तो यूकार्योटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली फॉस्फोलिपिड से बनी होती है। किस सेल का पावर पॉइंट कहते, मतलब किस सेल को पावर पॉइंट कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया को पावर पॉइंट या ऊर्जा गृह कहते हैं। नासा ने किसके अध्ययन करने के लिए मैसेंजर सैटेलाइट लॉन्च किया था? तो मैसेंजर सैटेलाइट बुध के अध्ययन करने के लिए नासा ने लॉन्च किया था। 1420 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य में आने वाले इटली के यात्री का क्या नाम था? निकोलो डी कोंटी, जो कि 1720 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य में आए थे और यह एक इटली के यात्री थे।
1540 ईस्वी में किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान के बाहर कर दिया गया था? तो ये कन्नौज का युद्ध है, जो शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच हुआ था, जिसमें हुमायूं पराजित हुआ था और शेरशाह सूरी विजयी। बरसात के दिन में जल पर छोटी तैलीय परतों में चमकीले रंग दिखाई देते हैं। यह किसके कारण होता है? तो ये घटना प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही होता है। थ्री गॉर्जेस डैम किस नदी पर निर्मित है? तो ये यांगटीसी क्वांग नदी पे थ्री गॉर्जेस डैम स्थित है। कौन सा शहर दजला एवं फरात नदी के संगम पर स्थित है? तो ये बसरा नामक एक शहर है जो दजला एवं फरात नदी के संगम पर स्थित है। विषुवत रेखीय वनों को ब्राजील में किस नाम से जाना जाता है? सेलवास के नाम से ब्राजील में विषुवत रेखीय वनों को जाना जाता है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मैं फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें तथा जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। और जो लोग गो को वीडियो में कुछ कमी लगे वे कमेंट करें। धन्यवाद। थ्री गॉर्जेस डैम किस नदी पर निर्मित है? तो ये यांगटीसी क्वांग नदी पे थ्री गॉर्जेस डैम स्थित है। कौन सा शहर दजला एवं फरात नदी के संगम पर स्थित है? तो ये बसरा नामक एक शहर है जो दजला एवं फरात नदी के संगम पर स्थित है। विषुवत रेखीय वनों को ब्राजील में किस नाम से जाना जाता है? सेलवास के नाम से ब्राजील में विषुवत रेखीय वनों को जाना जाता है।
दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मैं फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें तथा जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। और जो लोग गो को वीडियो में कुछ कमी लगे वे कमेंट करें। धन्यवाद।